नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Daily Booster एप्लीकेशन को कैसे यूज़ कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप भी जानना चाहते हैं कि Daily Booster एप्लीकेशन क्या है और इसे कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो गाइस आज की इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको Daily Booster एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। तो गाइस यहाँ पर मैंने इस एप्लीकेशन को पहले से ही इंस्टॉल करके रखा है। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको अबाउट this app का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको Daily Booster एप्लीकेशन के बारे में पूरी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन को कैसे यूज़ कर सकते हैं वो सारी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन की रिव्यू एंड रेटेड देखना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आपको 95 रिव्यू देखने को मिल जाती है, थ्री प्लस रेटेड देखने को मिल जाती है, वन लाख प्लस डाउनलोडिंग देखने को मिल जाती है और इस एप्लीकेशन को थ्री पॉइंट एट स्टार मिले हुए हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस एप्लीकेशन के अलग अलग फीचर भी देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको Daily Booster एप्लीकेशन को ओपन करना है। Daily Booster एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर Daily Booster एप्लीकेशन ओपन हो रही है। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एप्लीकेशन लोडिंग हो रही है। और गाइस यहाँ पर आपको एक एड शो हो रही है, इस एड को यहाँ पर आपको क्लोज करना है। ऐड को क्लोज करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर Daily Booster एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बैटरी सेवर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ऐप मैनेजर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, सीपीयू कूलर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और गाइस यहाँ पर आपको फ़ोन बूस्टर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आपको बैटरी सेवर का ऑप्शन पर क्लिक करना है। बैटरी सेवर का ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक एड शो हो रही है, इस एड को यहाँ पर आपको क्लोज करना है। ऐड को क्लोज करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपने मोबाइल की बैटरी ज़्यादा खर्च होती है और अपने मोबाइल की बैटरी को सेव करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर बैटरी सेवर को यूज़ करने के बाद अपने मोबाइल की बैटरी को सेव कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप अपने मोबाइल की बैटरी को सेव कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऐप मैनेजर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक एड शो हो रही है, इस एड को यहाँ पर आपको क्लोज करना है। ऐड को क्लोज करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर स्कैनिंग स्टार्ट हो चुकी है। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक एड शो हो रही है, इस एड को यहाँ पर आपको कट करना है।
ऐड को कट करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपने मोबाइल में जितने भी एप्लीकेशन रहेगी वो सारी यहाँ पर आप मैनेज कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप ऐप मैनेजर को यूज़ करने के बाद यहाँ पर सारे एप्लीकेशन को यहाँ पर आप मैनेज कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको सीपीयू कूलर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। सीपीयू कूलर के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपना मोबाइल ज़्यादा हीट होता है, ज़्यादा गर्म होता है, तो गई जहाँ पर आप सीपीयू कूलर को यूज़ करने के बाद अपने मोबाइल को कूल कर सकते हैं। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप सीपीयू कूलर को यूज़ करने के बाद अपने मोबाइल की हीटिंग प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको बैक आना है और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको फ़ोन बूस्टर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। फ़ोन बूस्टर के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप अपने फ़ोन को बूस्ट कर सकते हैं। अपने फ़ोन को बूस्ट करने के बाद गई जहाँ पर अपना मोबाइल ज़्यादा हैंग होता है तो गई जहाँ पर हैंग होना बंद हो जाएगा। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप फ़ोन को बूस्ट करने के बाद हैंगिंग प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको क्लीन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आपको क्लीन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लीन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक एड शो हो रही है। इस एड को यहाँ पर आपको क्लोज करना है। ऐड को क्लोज करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपने मोबाइल में पुरानी फाइल और पुरानी एप्लीकेशन रहेगी वो सारी यहाँ पर क्लीन हो जाएगी। तो गई जहाँ पर आपको क्लीन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लीन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर स्कैनिंग स्टार्ट हो चुकी है। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप अपने मोबाइल में पुरानी फाइल और पुरानी एप्लीकेशन को यहाँ पर आप क्लीन कर सकते हैं। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप Daily Booster एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। और गई जहाँ पर आपको ऊपर की ओर थ्री लाइन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। थ्री लाइन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको रेटिंग, शेयर, प्राइवेसी पॉलिसी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप Daily Booster एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो आप हमें comment करके ज़रूर बताएं। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी।